Vadra जी, अपनी तुलना प्रभु श्री राम और पांडवों से तो मत ही कीजिए। प्रभु श्री राम और पांडवों ने एक परिवार को स्थापित करने के लिए नहीं, बल्कि धर्म को, राइचियसनेस को स्थापित करने के लिए लड़ाई लड़ी। आज जिस पार्टी ने प्रभु श्री राम के अस्तित्व को नकारा, उस पर हलफनामा देकर सवाल उठाए, जो आज भी हिंदुत्व को और हिंदुओं को आईसिस और बोको हराम से जोड़ते हैं, जिनको पांडवों का कोई भी ज्ञान नहीं है और कहते हैं पांडवों ने डीमोनेटाइजेशन नहीं किया। अर्जुन जी को मछली की आंख भेदते समय क्यों वो भेद रहे थे, इसका इल्म नहीं था। ऐसा वक्तव्य देने वाले लोग प्रभु श्री राम और पांडवों की बात ना करें, क्योंकि आपने तो केवल कौरवों वाला काम किया है, आपने केवल रावण वाला काम किया है और आपने इस लोकतंत्र को सींचने का नहीं बल्कि इसे केवल परिवार तंत्र में तब्दील करने का काम किया है। इसीलिए जब आपकी दादी माँ थी तो उन्होंने तो इमरजेंसी भी लगाने का महापाप किया था और किस प्रकार से हर संवैधानिक संस्था को तोड़ा गया, किस प्रकार से उन्हें दबाया गया, ये भी इतिहास गवाह है। तो इसे लोकतंत्र को सींचना नहीं बल्कि परिवार तंत्र को खींचना कहते हैं और आपने धर्म की नहीं केवल परिवार की स्थापना के लिए प्रयास किए हैं। आपकी तुलना पांडवों से और प्रभु श्री राम से कभी हो ही नहीं सकती।